एक खबर ने दिखाया असर, बर्गर किंग चलाने वाली कंपनी के शेयर 20 परसेंट तक उछले। बर्गर किंग बर्गर किंग चलाने वाली कंपनी Restaurant Brands Asia के शेयरों में गुरुवार को तगड़ा उछाल आया है। Restaurant Brands Asia के शेयर गुरुवार को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में 20 परसेंट की तेजी के साथ एक सौ अट्ठाईस दशमलव चार पाँच रुपये पर पहुंच गए। कारोबार के आखिर में Restaurant Brands Asia के शेयर 14 परसेंट से ज्यादा के उछाल के साथ एक सौ बाईस दशमलव चार शून्य रुपये पर बंद हुए हैं। कंपनी के शेयरों में यह तेजी एक खबर की वजह से आई है। हिस्सेदारी बेचने के लिए चल रही बात। दरअसल रॉयटर्स की रिपोर्ट में सीएनबीसी आवाज के हवाले से कहा है कि private equity firm Everstone Capital Restaurant Brands Asia में अपनी करीब 41 परसेंट हिस्सेदारी बेचने के लिए बात कर रही है। रिपोर्ट में कहा गया है कि सिंगापुर हेडक्वार्टर वाली इवनस्टोन कैपिटल हिस्सेदारी बेचने के लिए Jubilant FoodWorks, PE firm Advent International के कंसोर्शियम और जनरल एटलांटिक से बातचीत कर रही है। इतनी है हिस्सेदारी की वैल्यू। इवरस्टोन कैपिटल की क्यू एस आर एशिया के जरिए Restaurant Brands Asia में चालीस दशमलव नौ परसेंट हिस्सेदारी है। शेयर होल्डिंग का यह डेटा 31 मार्च 2023 तक का है। इस हिस्सेदारी की वैल्यू इक्कीस दशमलव छह आठ अरब रुपए है। Restaurant Brands Asia के शेयर गुरुवार को अपने पांच महीने के हाई पर पहुंच गए हैं। कंपनी के शेयरों का बावन हफ्ते का हाई लेवल एक सौ सैंतीस दशमलव सात पाँच रुपये है। वहीं Restaurant Brands Asia के शेयरों का बावन हफ्ते का लो लेवल तिरासी दशमलव सात एक रुपये है। कंपनी का मार्केट कैप छह हजार तिरपन दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए है। बढ़ गया है कंपनी का घाटा। जनवरी से मार्च 2023 तिमाही में कंपनी का कंसोलिडेटेड नेट लॉस बढ़कर तिहत्तर दशमलव तीन सात करोड़ रुपए पहुंच गया है। एक साल पहले की समान तिमाही में कंपनी का कंसोलिडेटेड नेट लॉस सड़सठ दशमलव शून्य सात करोड़ रुपए था। वहीं मार्च 2023 तिमाही में कंपनी का रेवेन्यू करीब 29 परसेंट बढ़कर 514 करोड़ रुपए हो गया है। कंपनी ने पिछले एक साल में कई नए रेस्टोरेंट्स खोले हैं।